ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ramcharitmanas के उत्तरकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब तक क्या हुआ, भगवान शिव जी वर्णन कर रहे हैं, जो जहाँ काकभूषणी वगैरह है वहाँ उस जगह का वर्णन कर रहे हैं कि कैसे हैं उस सरोवर का जल शीतल निर्मल और मीठा है, उसमें बहुत से बहुरंगे कमल खिले हुए हैं, हंसगण मीठे स्वर से बोल रहे हैं और भंवरे मधुर गुंजार कर रहे हैं। आगे कैसे हैं, सबसे पहले गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में पद और पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। तेहि गिरि रुचिर बसई खग सोई, तासु नास कल्पांत न होई। मायाकृत गुण दोष अनेका, मोह मनोज आदि अबिबेका। रहे व्यापि समस्त जग माही, तेहि गिरि निकट कबहु नहीं जाही। तहाँ बसि हरिहि भजई जिमि कागा, सो सुन उमा सहित अनुरागा। पीपर तरु तर ध्यान सो धरई, जाप जग्य पाकरि तरि करई। आँब छाँह कर मानस पूजा, तजि हरि भजनु काजू नहीं दूजा। बरतर कह हरि कथा प्रसंगा, आवहि सुनहि अनेक बिहंगा। रामचरित विचित्र विधि नाना, प्रेम सहित कर सादर गाना। सुनहि सकल मति बिमल मराला, बसहि निरंतर जेते ही ताला। जब मैं जाई सो कौतुक देखा, उर उपजा आनंद विशेषा। तब कछु काल मराल तनु दरितः कीन्हि निवासा। सादर सुनि रघुपति गुण पुनि आयव कैलास। <clears throat> देखिए पर्वत का वर्णन ऐसे बता रहे हैं कि तेहि गिरि रुचिर बसई खग सोई, तासु नास कल्पांत न होई। मायाकृत गुण दोष अनेका, मोह मनोज आदि अविवेका। उस सुंदर पर्वत पर वही पक्षी अर्थात काकभूषणी बसता है, उसका नाश कल्प के अंत में भी नहीं होता है। माया रचित अनेकों गुण दोष मोह काम आदि अविवेक रहे व्यापी समस्त जग माही। तेहि गिरि निकट कबहु नहीं जाही। तहाँ बसि अरहि बजई जिमि कागा। सो सुन उमा सहित अनुरागा। जो सारे जगत में छा रहे हैं, उस पर्वत के पास भी कभी नहीं भटकते। वहाँ बसकर जिस प्रकार वह काक हरि को बजता है, हे उमा उसे प्रेम सहित सुनो। पीपर तर तर ध्यान सो धरई, जाप यज्ञ पाकर तर करई। आम्ब चाह कर मानस पूजा, तज हरि भजन काजु नहीं दूजा। देखिए, वह पीपल के वृक्ष के नीचे ध्यान करता है, <clears throat> पाकर के नीचे जप यज्ञ करता है, आम की छाया में मानसिक पूजा करता है। श्री हरि के भजन को छोड़कर उसे दूसरा कोई काम नहीं है। बरतर कहाँ हरि कथा प्रसंगा, आवहि सुनहि अनेक विहंगा। रामचरित विचित्र विधि नाना, प्रेम सहित कर सादर गाना। बरगद के नीचे वो श्री हरि की कथाओं के प्रसंग कहता है। वहाँ अनेकों पक्षी आते और कथा सुनते हैं। वह विचित्र रामचरित्र को अनेकों प्रकार से प्रेम सहित आदर पूर्वक गान करता है। सुनहि सकल मति बिमल मराला, बसहि निरंतर जेते ही ताला। जब मैं जाई सो कौतुक देखा, उर उपजा आनंद विशेषा। सब निर्मल बुद्धि वाले हंस जो सदा उस तालाब पर बसते हैं, उसे सुनते हैं। जब मैंने वहाँ जाकर यह कौतुक अर्थात अत्यंत आश्चर्यचकित दृश्य देखा, तब मेरे हृदय में विशेष प्रसन्नता और आनंद का अनुभव हुआ। तब कुछ तब कछु काल मराल तन दरितः कीन्हे निवास, सादर सुनि रघुपति गुण पुनि आयव कैलाश। तब मैंने हंस का शरीर धारण कर कुछ समय वहाँ निवास किया और श्री रघुनाथ जी के गुणों को आदर सहित सुनकर फिर कैलाश को लौट आया।
इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में अर्थ बताना चाहता हूँ। उस मनोहर पर्वत पर वही पक्षी अर्थात काकभूषणी बसता है। उसका नाश कल्पांत अर्थात कल्प के अंत में भी नहीं होता। माया द्वारा रचा गए रचे गए अनेक गुण दोष, मोह, काम आदि अविवेक जो सारे विश्व में व्याप्त हैं, उस पर्वत के पास कभी फटकते तक नहीं। वहाँ निवास करते हुए जिस प्रकार वो काकभूषुंडी हरि का भजन करता है, हे उमा उसे प्रेम पूर्वक सुनो। वो पीपल के पेड़ के नीचे ध्यान करता है, पाकर के नीचे जप यज्ञ करता है और आम के आम की चाह में मानसिक पूजा करता है। हर भजन के सिवा उसे दूसरा कोई काम नहीं है। बरगद के नीचे वो हर कथाओं के प्रसंग करता है। कथा सुनने के लिए वहाँ अनेक पक्षी एकत्र होते हैं। नाना प्रकार की विचित्र विधियों से वो प्रेम और आदर के साथ श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी का चरित्र का गान करता है। विशुद्ध बुद्धि वाले सब हंस जो सदा उस तालाब पर निवास करते हैं और उसे सुनते हैं, वहाँ जाकर इस कौतुक दृश्य को देखने से मेरे हृदय में विशेष आनंद उत्पन्न हुआ। तब कुछ समय मैंने हंस का शरीर धारण कर वहाँ निवास किया और श्री रघुनाथ जी के गुणों को श्रद्धापूर्वक सुनकर पुनः कैलाश को लौट आया। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण।